Hello everyone, once again I welcome you all on my channel EDUMUST. So आज हम बात करने वाले हैं master cadre के एग्ज़ाम जिन भी बच्चों का क्लियर जिस भी कारण से नहीं हो पाया है या जो भी बच्चे अपकमिंग जब भी वैकेंसी इन फ्यूचर आएंगी उनको देना चाहते हैं, और वो थोड़ा सा जो मेरा एक्सपीरियंस है, जिस जैसे मैंने अपना एग्ज़ाम क्लियर किया था, सो उसी के बेसिस पे मैं आपको कुछ टिप्स कह लीजिए या फिर आप ये कह लीजिए कि कुछ गाइड करना चाहती हूँ कि या फिर अपना एक्सपीरियंस जो मेरा था, जैसे मैंने स्टडी की थी उसको अगर मैं शेयर करना चाहूँ तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मेरा यही था कि आप यही कहना है कि जो भी बच्चे देना चाहते हैं, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो आपका एक तो एम क्लियर होना चाहिए कि हाँ मुझे ये एग्ज़ाम क्लियर करना है। Positivity is most important. And then आपको, आपके पास सिलेबस जो है आपको वो टिप्स भी होना चाहिए, आप उसको नोट डाउन कर सकते हैं, उसको नोट डाउन कर लीजिए अपनी कॉपी पे, जहाँ भी आप अपने notes बनाएंगे उसके फर्स्ट पेज पे, सो that कि आपको आइडिया रहे कि हाँ यही मेरा सिलेबस है। Then uh, मैं बात करूँगी कि लिटरेरी टर्म्स के ऊपर। तो लिटरेरी टर्म्स की जो एम एच अब्राहम की बुक होती है वो मोर देन सफिशिएंट है, बट अगर कोई बच्चा उसको, क्योंकि वो बुक्स को जो नहीं फॉलो करते हैं तो उनके लिए यही है कि आपने अगर आपने ग्रेजुएशन में अगर आपके पास इलेक्टिव सब्जेक्ट था तो आप या फिर आ, तो आपने ज़रूर टर्म्स की होंगी, तो उन टर्म्स को ज़रा सा रिवाइज़ कर लीजिएगा आप, जो भी होती हैं लाइक ट्रेजेडी, जो बेसिक बेसिक टर्म्स होती हैं लिटरेरी टर्म्स, आपको metaphor, simile, transfer epithet, pathetic pathetic fallacy और ode and imagery, characterisation and और भी जितनी भी हैं, लाइक एपिक क्या होता है, और और भी बहुत सी होती हैं। सो आपको उन बेसिक बेसिक टर्म्स का आप कहीं से भी आइडिया ले सकते हैं। अगर आपको नेट पे भी सर्च करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। अगर आप आ, आ, किसी भी चैनल को फॉलो करेंगे तो वहाँ भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी ने ज़रूर करा के रखी होगी, आप वहाँ पर। और सेकेंडली आप जब अपने आप रिवीजन करेंगे, अपने सिलेबस को रिवाइज़ करेंगे तो आपको बीच में जो भी टर्म्स आते जाए उसको एक बार नज़र से चला आ, निकालते चलिए कि ये होता क्या है एक्चुअली में। सो, इस तरह से टर्म्स के ऊपर काम आपको एक्स्ट्रा मेहनत करने की मेरे को नहीं लगता है ज़रूरत है। अगर आप दो तीन बार अच्छे से पढ़ भी लेते हैं तो आपका ये टर्म्स का इतना वो रहता नहीं है, ठीक है। Then आप ग्रामर एंड लिंग्विस्टिक के लिए आपको एक पर्टिकुलर सोर्स नहीं मिलेगा यूट्यूब पर, आप इसके लिए विकीपीडिया की हेल्प ले सकते हैं। एंड then जो आपकी सेठी की ग्रीन कलर की बुक आती है तो लिंग्विस्टिक के ऊपर ही उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, उस बुक को आप फॉलो कर सकते हैं। एंड या किसी भी चैनल ने अगर इसके बारे में कुछ करवाया है तो आप वहाँ से इसको थोड़ा थोड़ा गाइडेंस ले सकते हैं, देन अपने notes प्रिपेयर कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं देन आपका रहता है कि आपको ये क्वेश्चंस रहते हैं, सॉरी आपको जो एजेस रहती हैं, सो इसके ऊपर अगर आप चाहते हैं तो पहले आप इजी इजी कर लीजिए कंप्लीट। जैसे कि आप इंडियन इंग्लिश राइटर्स को पहले उठाइए और इंग्लिश राइटर्स को इंडियन को आपके साथ आप बॉन्डिंग होती है ना, तो आप उसको समझ भी पाएंगे ज़्यादा इजीली, वो कर लीजिए। उसके बाद में जो एलिजाबेथन एज है, ये सबसे छोटी एज है और मुझे लगता है कि शेक्सपियर के बारे में सबने सुना है। अगर किसी ने मास्टर्स की है तो मार्लो के, के बारे में भी डेफिनेटली सुना होगा। और स्पेंसर के बारे में आपको टू द पॉइंट ही थोड़ा सा पढ़ना है। उसके लिए भी इसके आपको notes जो है मार्लो, शेक्सपियर और स्पेंसर के, ये आपको हर चैनल पे जो भी इंग्लिश लिटरेचर करवाते हैं वहाँ पे आपको ज़रूर मिल जाएगा। बस अपने notes बनाइए। कैसे notes बनाएंगे, उनका बैकग्राउंड, लाइफ हिस्ट्री एंड उनके वर्क्स को कर लीजिए और फोकस रखिए इंपॉर्टेंट वर्क्स पे। ओके, जैसे शेक्सपियर है, उनकी ट्रेजिडीज़ बहुत फेमस हैं, तो आपका मेन फोकस शेक्सपियरियन ट्रेजिडी पे होना चाहिए। उसके ईयर्स को अगर आप याद रखते हैं तो वेल एंड गुड है। आप एक लिस्ट बनाइए, अपनी एक अलग से कॉपी बनाइए, उस पर आप क्या कर सकते हैं कि सभी राइटर्स के नेम लिख के उसके ईयर, उनका बर्थ और उनकी डेथ डेट जो है वो आप लिख लीजिए, उनका टाइम पीरियड जो है वो आपको याद होना चाहिए। और ये आप करते जाएंगे करते जाएंगे, ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में याद हो जाएगा, करते जाएंगे तो होता जाएगा। एटलीस्ट वन और टू मंथ्स की अगर आप प्रेपरेशन करते हैं बहुत अच्छी, तो ये पॉसिबल है। नोबेल प्राइज़ की एक लिस्ट आप बनाएंगे, जो भी राइटर्स आपके आ, हैं आपके सिलेबस में उनकी, और नोबेल प्राइज़ को आप रेगुलरली याद करते रहेंगे। क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपको पीरियड्स में आएगा, जैसे आ, आपको पूछ लेंगे कि टी एस एलियट का टाइम पीरियड बताइए, तो उस हिसाब से आपको पूछ लेगा। और इनकी सेंचुरीज़ भी आपको पता होना चाहिए कि वो किस सेंचुरी में फॉल करते हैं, लाइक सिक्सटीन सेंचुरी, सेवनटीन सेंचुरी। एक क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। फिर आपको नोबेल प्राइज़ एक लिस्ट बनानी है, उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और अगर वो इंडियन है तो, तो वो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है आपका। और इसके साथ में ही आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत अच्छे से करके रखने हैं। First of all master cadre का जो एग्ज़ाम है उसके लिए तो एक तो master cadre के आपके एग्ज़ाम के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हो जाएंगे। देन साथ ही में जो लगते जैसे कि पंजाब के जो भी अदर एग्ज़ाम्स हैं लाइक मेरिटोरियस या फिर आपका लेक्चरर का एग्ज़ाम होता है, उन सबके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक बार आप अपनी आँखों से ज़रूर निकालेंगे, क्योंकि क्वेश्चन कभी-कभी रिपीट हो जाते हैं, वहाँ पे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। देन आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई टर्म है और आपके सिलेबस के किसी भी राइटर ने वो टर्म दी है तो वो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाती है। जैसे कि सपोज हाईगेट है, तो ये टर्म जो है कॉलरिज ने कॉइन की थी, तो उनके बारे में भी आपको एक अलग से लिस्ट बनानी चाहिए कि कौन सी टर्म्स किसने दी है। ठीक है, जब आप राइटर्स के बारे में पढ़ेंगे तो इसके बारे में आपको मिलती जाएगी, बट आप इसकी एक लिस्ट अलग से बना लेंगे तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी एंड में रिवाइज करने में। Okay, and then famous books तो आपको पता ही होनी चाहिए। देन उसके बाद में अगर किसी को पद्म भूषण मिला है इंडियन राइटर्स का, पद्म विभूषण या पद्मश्री या साहित्य अकेडमी अवार्ड, इनकी लिस्ट आप बनाएंगे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए। देन इंपॉर्टेंट वर्क्स के कैरेक्टर आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट वर्क्स में फॉर एग्जांपल अगर आपको शार्लेट ब्रॉन्टे है जैसे आपके सिलेबस में, तो शार्लेट ब्रॉन्टे के जो कैरेक्टर हैं वो बहुत फेमस हैं। और अगर हम बात करें डी एच लॉरेंस के अगर कैरेक्टर है, जैसे इनका एक सन्स एंड लवर्स एक नॉवेल है, तो उसका कैरेक्टर है पॉल, वो बहुत फेमस है, उनकी मदर का नेम, उनकी लवर का नेम। एंड इसी तरह से अगर हम बात करें तो अगर टी एस एलियट ने जो इम्पोर्टेंट वर्क लिखा है तो इम्पोर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट लाइंस जो होंगी जो आपकी नज़रों के सामने से ऑब्वियसली निकलती चली जाएंगी अगर आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, लगाते रहेंगे प्रैक्टिस, तो आपको इसके बारे में नॉलेज मिलती ही रहेगी। जैसे कि कैरेक्टर से क्वेश्चन आते हैं इंपॉर्टेंट वर्क्स के, नो डाउट। और जैसे कि जेन ऑस्टन के बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर उसमें कोई इंपॉर्टेंट बात हो रही है जैसे कि चॉकलेट बॉय कौन था या किसी हाउस नंबर का के बारे में पूछ लेंगे, तो इंपॉर्टेंट वर्क्स प्लस उनके कैरेक्टर और, और उनमें अगर कोई इंपॉर्टेंट चीज़ दी गई है जो कि आपको लगता है कि बहुत ही फैसिनेटिंग है और वो आई कैचिंग है, तो डेफिनेटली उसके पूछने के चांसेस बहुत हैं। और प्रीवियस ईयर में अगर वो कहीं भी किसी भी एग्ज़ाम में इंग्लिश के आया है तो वो बहुत चांसेस रहते हैं कि क्योंकि क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपको हरियाणा में कोई एग्ज़ाम होता है, एच टेट का एग्ज़ाम होता है, अगर वहाँ पे कोई क्वेश्चन आया है इससे रिलेटेड तो वो आपको डाउट है, चांसेस हैं कि वो क्वेश्चन आपको आ सकता है, क्योंकि क्वेश्चन हर एग्ज़ाम में रिपीट होते ही हैं। एंड और न्यूज़पेपर की अगर पीरियोडिकल या न्यूज़पेपर किसी भी राइटर ने, आपके सिलेबस के किसी भी राइटर ने कोई इम्पोर्टेंट पीरियोडिकल या न्यूज़पेपर दिया है तो उसके बारे में पूछने के बहुत चांसेस रहते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल द टैटलर किसका पीरियोडिकल था, तो उसका आंसर होगा स्टेले का। सो इसी तरह से आपको इसकी भी एक अलग से लिस्ट बना के रखनी है पीरियोडिकल्स की कि कौन सा न्यूज़पेपर में कौन काम करता था।
देन आपको अगर किसी राइटर का कोई ग्रुप है, उन्होंने कोई ग्रुप बनाया था तो वो ग्रुप, उस ग्रुप के बारे में भी आपको नॉलेज नहीं, तो इसकी भी आप एक लिस्ट बनाइएगा कि फॉर एग्जांपल स्क्रिबलर ग्रुप है तो इसके अंदर कौन-कौन से राइटर फॉल करते थे। उसके बाद में अगर कोई और इम्पोर्टेंट अवार्ड है, जैसे कि पेन अवार्ड है या वाइट ब्रेड अवार्ड है या कोई भी ऐसा बहुत इम्पोर्टेंट वर्क जो उस राइटर के नाम पे रखा गया है या उस राइटर को मिला है, सो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप कुछ राइटर्स के पेन नेम याद रख सकते हैं कि किस राइटर को किस पेन नेम के साथ बुलाते थे, ठीक है। इसकी भी आप एक लिस्ट बना के रख लीजिए कि किस राइटर का कौन सा पेन नेम है, ठीक है। इसके क्वेश्चन इधर से क्वेश्चन आने के मार्क्स रहते हैं। देन आपको पोइट लॉरिएट कौन-कौन रहा उसकी लिस्ट आपको पता होनी चाहिए कि फर्स्ट पोइट पोइट लॉरिएट कौन था, अनऑफिशियल पोइट लॉरिएट कौन था। इधर से क्वेश्चन आते हैं। जो वर्ड्सवर्थ जो था वो कौन से ईयर में, कौन से टाइम पीरियड का पोइट लॉरिएट रहे थे वो। एंड देन देन आपको एपिथेट्स पता होना चाहिए कि किस राइटर की जो जहाँ पे उनकी, मान लीजिए जहाँ पे उनकी डेथ हुई तो वो किस को, जहाँ जैसे कि फॉर एग्जांपल वेस्टमिंस्टर एबे में है या किस सेंट क्राइस्ट में किसी की अगर किसी को ब्रेड किया गया है तो उस चीज़ के बारे में आपको पता चाहिए। एपिथेट्स के बारे के ऊपर उनके क्या लिखा हुआ है तो उसके बारे में आपको थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल कीट्स की जो जहाँ पे जहाँ पे उनको ब्यूराइड किया गया है वहाँ पे उन्होंने उनकी पोएम की जो लाइन है वो लिखी हुई here lies whose name was write on water. So इस तरह से लाइंस होती हैं, आपको इनको भी थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। और थिएटर्स, कौन सा थिएटर किसके एज में था और किस, कौन सा थिएटर सबसे ज़्यादा फेमस था, पॉपुलर था, शेक्सपियर कौन से थिएटर में वर्क करते थे। उसके बाद में Booker Prize, most important Booker Prize भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बुकर प्राइज़ के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए कि किसको मिला, कौन से वर्क के लिए मिला। सभी जो आप प्राइज़ करेंगे वो आपको ये भी ध्यान रखना है कि कौन से प्राइज़ के लिए वो हम प्राइज़ उनको मिल रहा है। देन और इसी तरह से आपको सबके वर्क बहुत अच्छे से पता होना चाहिए कि कौन सा वर्क किस राइटर ने आ, लिखा है और वो किस कैटेगरी का पोइट था। एंड ईयर अगर आप याद रख सकते तो वेल एंड गुड है। और ईयर्स में उस उनके इम्पॉर्टेंट वर्क्स की जो कुछ लाइंस होती हैं, जैसे कि पोइट्री है तो उसकी कुछ इम्पॉर्टेंट लाइंस जो कि याद रखने लायक है और उस इम्पॉर्टेंट के कैरेक्टर्स, तो यही सब आपको ध्यान में रख के चलना है, प्रीवियस ईयर को लेके चलना है। और कॉन्स्टेंसी जो है आपकी, कांस्टेंट रहना बहुत ज़रूरी है। सो, ये नहीं है कि आपने आज पढ़ा और चार दिन का गैप डाल दिया फिर पढ़े, तो इस तरह से फ्लो टूट जाएगा। Daily practice make a man perfect, तो डेली प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। और जितना टाइम आप दे सकते हैं तो आपके लिए उतना ही बेनिफिशियल रहेगा। सो, इसी तरह से मैंने अपनी स्टडी की थी और मैंने कांस्टेंट कांस्टेंट थी मैं। और सो, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको एक टाइम टेबल नो डाउट बनाना चाहिए कि आप किस तरह से किसको कवर करेंगे और कौन से इम्पोर्टेंट हैं। और फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें यही देखना होता है कि कौन सा इम्पोर्टेंट है। फॉर एग्जांपल जैसे आप कहते हैं कि वर्जीनिया वुल्फ या T S Eliot, D H Lawrence, इनको आप छोड़ नहीं सकते, इनसे क्वेश्चन बनने के बहुत चांस रहते हैं। William Blake, Wordsworth, Coleridge, Jane Austen, इनको आप छोड़ के नहीं जा सकते। हाँ, हालांकि आप ऐसा सोच सकते हो कि इनको छोड़ दो, बट क्वेश्चन इस जो इस बार का पेपर हुआ था वहाँ से यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया कि ये वर्क बताइए किसका है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको बहुत आते हैं। और सो इसी तरह से आप ये मेरी छोटी सी एक आपको थी कि आप किस तरह से अपनी किस दिशा में अपनी पढ़ाई को लेके जा सकते हैं। और बुक तो देखिए मुझे लगता नहीं है कि कोई भी बुक बेस्ट रहेगी। हाँ, लिंग्विस्टिक के लिए आपके पास बुक है कि जो सेठी धमीजा की जो बुक है वो आप बाय कर सकते हैं, वो सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है। और इसके लिए तो आप इंटरनेट का सहारा लीजिए, मुझे लगता है कि वो बहुत अच्छा है। आप यूट्यूब चैनल को के ऊपर टॉपिक डाल के सर्च कीजिए, विकीपीडिया पे सर्च कीजिए और गूगल पे जैसे ब्रिटानिका साइट है उस पर सर्च कीजिए और अपने खुद के notes बनाइए और आपको बहुत हेल्प मिलेगी। सीरियसली आपको बहुत हेल्प मिलेगी जब आप खुद notes बनाएंगे। कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। Till then thank you everyone.